करनाटक करनाटक आखिरकार खक्म हो गया है जितनी आसानी से मैंने पहली लाइन बोल दी उतनी आसान करनाटक की राजिनीती रही नहीं सबसे पहले तो राजिपाल द्वारा केजी बोपया को प्रोटेम स्पीकर बनाने के खिलाफ कॉंग्रेंस सुप्रिम कोट चली गई और सुप्रिम कोर्ट ने फैसला दिया कि केजी बोपया ही करनाटक के प्रोटे मिस्पिकर बने रहेंगे सबसे पहले विधायकों का सपत ब्रहन शुरू हुआ एक के करके विधायक शपत लेने लगे मीडिया में अटकले लगने लगे कि सरकार गिरेगी या बचेगी में यह कहते हुए खत्म किया कि मैं इस्तीफा दे रहा हूँ मतलब कि बीजेपी जरूरत के मुताबिक विधायकों का इंतिजाम कर नहीं पाई और अब गेंद कॉंग्रेस जेडियस के पाले में है और खबरों के मुताबिक सोमवार को जेडियस के कुमारा स्वामी करनातक के मुख मंत्री पत की शपत लेंगे